हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं हूं आशीष, आप देख रहे हैं आपका प्यारा चैनल नर्सिंग गुरु जी। एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आप नर्सिंग गुरु चैनल से जुड़े हुए हो तो अगर नहीं हो तो जानकारी ले लीजिए। UPPSC staff nurse exam के लिए कंटिन्यू तैयारी हो रही है, सारी वीडियो जाके देख लीजिए, सारे ही आपको सेलेक्टेड क्वेश्चन मिलने वाले हैं। और बच्चों की रिक्वायरमेंट है कि कम से कम फिफ्टी क्वेश्चन बताए जाए, तो अब मैं सुबह आठ बजे और रात को आठ बजे फिफ्टी फिफ्टी क्वेश्चन लेके आने वाला हूँ, जो कि एग्जाम में डेफिनेटली आएंगे। मैं गारंटी लेता हूँ, अगर मेरी सारी वीडियो आप देख लेते हो तो आपको कोई नहीं रोक सकता। मेरी हिंदी की वीडियो डालिए, जीके की डालिए, नर्सिंग की कंटिन्यू डाल रहा हूँ, तो सारी वीडियो जाके देख लीजिए फ्रेंड्स, डेफिनेटली आप क्लियर करोगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो बच्चों का रिक्वायरमेंट है फिफ्टी क्वेश्चन, तो अब मैं फिफ्टी क्वेश्चन डालने वाला हूँ। ये कमेंट थे इनका, thank you so much comment करने के लिए। ठीक है, और फ्रेंड्स हम आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं, आपका कोई पैसा नहीं लग रहा। प्लीज़ एंड प्लीज़ सपोर्ट के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर कर लिया है तो थैंक यू सो मच, दबा दीजिए बटन, और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए। अब उतर जाते हैं क्वेश्चनों की तरफ, जो आज इंटरेस्टिंग क्वेश्चन मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले क्वेश्चन बताने वाला हूँ, बहुत सारे सेलेक्टेड क्वेश्चन है, डोंट वरी, चार से पांच बार पूछेंगे। चलिए, an obstruction in bile duct cause, याद रख रही है कि ये क्वेश्चन डेफिनेटली हर बार आता है। अगर बाइल डक्ट के अंदर हो गया क्या ऑब्स्ट्रक्शन, तो क्या होगा? ठीक है, याद रख लीजिए फ्रेंड्स। मैं आपको बता देता हूँ कि हमेशा क्वेश्चन देखने से पहले मैं आंसर आपको नहीं बता रहा हूँ, आप कमेंट करिए। इसका आंसर अगर आपको आता है तो आप कमेंट करिए, डेफिनेटली आपको हमेशा के लिए याद रहने वाला। एक बार ट्राई ज़रूर करें, कमेंट करिए ज़्यादा से ज़्यादा, फिर उसके बाद में वीडियो को पॉज करके देखिए कि आंसर क्या है, सर ने आंसर क्या बताया, डेफिनेटली आपको लाइफ टाइम तक याद रहने वाला है। चलिए, इसका राइट आंसर होने वाला है जॉन्डिस। तो बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया, याद रख लेना गड़ा गड़ा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Diarrhoea takes out too much water, यानी कि डायरिया जो हो रहा है, ठीक है, स्टूल पास आउट हो रहा है, ठीक है, too much water and minerals which cause, यानी कि अगर डायरिया हो रहा है, ठीक है, तो क्योंकि डेफिनेटली मिनरल्स भी लॉस हो रहे हैं, वाटर भी लॉस हो रहा है, ठीक है, तो उससे क्या होने के चांसेस सबसे ज़्यादा होंगे। आपको नॉर्मली भाषा में बोलूँ तो डायरिया हो गया, अब आपकी बॉडी के अंदर क्या होगा, सीधा सीधा आंसर करिए, कमेंट करिए जल्दी से जल्दी। Lack of energy, dryness, hunger, dehydration, answer आता है आपको कमेंट करिए, मैं आपको आंसर बता देता हूँ। आंसर होगा डिहाइड्रेशन। बिल्कुल फ्रेंड्स, डिहाइड्रेशन हो जाएगा, मिनरल्स की कमी हो जाएगी डायरिया होने से, ठीक है, और वाटर लॉस हो जाएगा, तो डिहाइड्रेशन होने के सबसे ज़्यादा चांसेस होंगे। तो राइट आंसर डिहाइड्रेशन।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following test is use to diagnosis ulcer. ठीक है फ्रेंड्स, अल्सर हो गया तो उसके डायग्नोसिस के लिए कौन सा टेस्ट करते हैं। ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन है ईसीडी, फिर है barium swallow, CT scan, x-ray. Answer आता है तो आप कमेंट करिए। ठीक है फ्रेंड, तो इसके अंदर आंसर आने वाला है, अगर आपने राइट ऑप्शन किया है तो आ ऑप्शन आने वाला है ईसीडी। ठीक है, इलेक्ट्रॉन का एक, अ, करते हैं डिटेक्टर बोलते हैं हम इसको। ठीक है, इलेक्ट्रॉन डालते हैं, इसका बहुत डिटेल में हम नहीं पढ़ेंगे क्योंकि इतना टाइम नहीं है हमारे पास पढ़ने का, हम सीधा सीधा इसको याद रख लेते हैं ईसीडी, दैट्स क्लियर। आगे देखते हैं, major causative organism of peptic ulcer. गड़ा गड़ा के याद कर लेना, कम से कम दस बार क्वेश्चन पूछा गया है, आगे डेफिनेटली आने वाला है, आता है तो कमेंट करिए, जिंदगी भर याद रहेगा। सबसे पहले Escherichia coli, streptococci, staphylococci, Helicobacter pylori. चलिए कमेंट करिए, आंसर मैं आपको बता देता हूँ। कमेंट कर लिया, वीडियो पोस्ट कर ली, चलिए आंसर बता देता हूँ। H pylori is the most common cause of gastric ulcer, जिसको हम क्या बोलते हैं, पेप्टिक अल्सर। चलिए याद कर लेना इस क्वेश्चन को बहुत बार। एच पाइलोरी का पूरा नाम होता है हेलिकोबैक्टर पाइलोरी। आगे देख लेते हैं डिस्फेजिया मीनिंग। डिस्फेजिया का क्या मीन्स होता है, सबसे पहले कमेंट करिए। सबसे पहले A option, absence of breathing, difficult in swallowing, difficult in breathing and decrease in respiratory rate. ठीक है, आंसर आता है तो कमेंट करिए, मैं आपको आंसर डिस आ गया, मतलब कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम है। ठीक है, अगर कोई चीज़ है ही नहीं तो आगे लग जाएगा ए, अगर कोई भी चीज़ में प्रॉब्लम है तो लग जाएगा क्या डिस, कोई भी पेन है, कोई भी प्रॉब्लम है तो लग जाएगा तो डिस। तो प्रॉब्लम कहाँ है, सोलोविंग में। ठीक है, और डिस्पनिया हो जाएगा इसका, ब्रीदिंग का। ठीक है, तो राइट ऑप्शन इसके होने वाला है डिफिकल्टी इन सोलोविंग। चलिए कमेंट करिए सिक्स क्वेश्चन का आंसर। देखते हैं, बेसिलरी डिसेंट्री एक तरह का डायरिया डिजीज होती है, इसकी और भी तीन चार आएगा इसका टाइप, डिसेंट्री के टाइप्स होते हैं, वो भी क्वेश्चन में आता है। डिसेंट्री बहुत ज़्यादा पूछा गया, तो इसी वीडियो के अंदर कम से कम तीन चार डिसेंट्री के टाइप के क्वेश्चन मैंने ऐड किए, तो वो ज़रूर देख लीजिएगा। ठीक है, आगे देखते हैं बेसिलरी डिसेंट्री। ये बेसिलरी डिसेंट्री का टाइप पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म बेसिलरी डिसेंट्री होता है उसका कॉर्ग सॉरी पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म क्या होता है? तो क्या है? एंटमीबा, इकोलाई, सीजेला, स्ट्रेप्टोकोकाई। बताइए फ्रेंड्स, आता है तो कमेंट करिए जल्दी से जल्दी। ओके, पॉज करके वापस ऑन कर लीजिए वीडियो। अब इसका राइट आंसर जो होने वाला है C answer is the right answer, Shigella. याद रख लेना, बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है। आगे देख लेते हैं friends, which is following diagnostic test would be used to assess a client with acute upper GI bleeding। क्या हो रहा है? अपर जीआईटी क्या हो रहा है? ब्लीडिंग हो रही है, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं? राइट आंसर क्या है बता दीजिए। ए ऑप्शन है अपर जीआई सीरीज, सेकंड है barium x-ray and endoscopy and arteriography. बताइए जल्दी से जल्दी कमेंट करिए। ओके, आ जाइए वापस, बता देता हूँ आंसर। इसका जो राइट आंसर होने वाला है endoscopy is the right answer. याद कर लेना, सारे ही सेलेक्टिव क्वेश्चन बता रहा हूँ। चलिए फिर आ गया डिसेंट्री का टाइप जो मैं आपको बता रहा था, ठीक है। बेसिलरी का आंसर क्या था? सीजेला, तो इसको तो काट दीजिए। अब तीन बच गए, ठीक है। इकोलाई भी नहीं आता इसका आंसर, ठीक है। इन दोनों में से तो बता दीजिए, कमेंट करिए जल्दी। कमेंट करने से आपको लाइफ टाइम तक याद रहेगा, गारंटी है मेरी। चलिए अमीबिक डिसेंट्री का जो राइट आंसर पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म होने वाला है वो क्या होने वाला है, ठीक है। चलिए देख लेते हैं हमने क्या लिखा है। तो लिखा है साहब एंटमीबा। याद रख लेना फ्रेंड्स, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डिसेंट्री के अभी दो और क्वेश्चन आने बाकी है, वो भी देख लेना। ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करिए। Risk is more after blood transfusion, ठीक है। अब बोला है कि किसी भी पेशेंट के ब्लड ट्रांसफ्यूजन हो रहा है, ठीक है। ब्लड ट्रांसफ्यूजन होने टाइम क्या क्या हो सकता है, कौन सा हिपेटाइटिस हो सकता है। तो ब्लड ब्लड ट्रांसफ्यूजन के टाइम कौन हिपेटाइटिस होने के सबसे ज़्यादा चांसेस होते हैं। क्वेश्चन का आंसर क्या है कमेंट करिए, ए बी सी डी। तो आपको याद होगा, आ जाइए वापस कमेंट करके। बी एंड सी दोनों ही ब्लड ट्रांसफ्यूज़न से होते हैं।
बट अगर दोनों में से कोई एक पूछा जाता है तो हम करते हैं बी या सी। अब दोनों ही आंसर आ गए तो कंफ्यूजन वाला मैटर होगा, तो हम राइट आंसर करेंगे एज अ सी। ठीक है, तो ये याद रख लेना, बाई चांस नहीं पूछा जाता दोस्तों। ठीक है दोस्तों, दोनों नहीं पूछे जाते, हमेशा लाइक एक ही पूछा जाता है, या तो बी ऑप्शन में आता है या सी आता है। दोनों ही आ गए तो आपको करके आना है सी। वीडियो को लाइक ठोक दीजिए फ्रेंड्स, बहुत अच्छी वीडियो बन रही है आपके लिए, बहुत बेनिफिशियल होने वाली है। और ऐसे ही डेली वीडियो अपलोड करने वाला हूँ, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Okay, thank you. हिमेटोस्टेसिस, ठीक है, हिमेटिमेसिस। अब ये बहुत सारे टर्मिनोलॉजी बनते हैं, स्टूल से ब्लड आना, वॉमिटिंग से ब्लड आना, कफ में ब्लड आना, आई में ब्लड आना, नोज में ब्लीडिंग आना, ईयर, ये बहुत सारी टर्मिनोलॉजी बनती है। सारा तो मैं नहीं बता पाऊँगा, बट एक एक तो आप याद रख लेना सबकी, ठीक है, क्योंकि बहुत बार ब्लीडिंग टाइप के क्वेश्चन आ जाते हैं। ठीक है, तो ये जहाँ भी हमारी बॉडी में एग्जिट पॉइंट होता है, ठीक है, होल होता है, वहाँ से ब्लीडिंग होती है तो हम उसको क्या बोलते हैं। ठीक है, तो अभी बात करते हैं हेमेटिमेसिस की। मैं बात करूँ तो राइट आंसर क्या होने वाला है, blood in vomiting, blood in sputum, fresh blood in stool, occult blood in stool. Comment करिए फ्रेंड्स, जल्दी से जल्दी कमेंट करिए। इसका जो राइट आंसर होने वाला है वो होने वाला है ब्लड इन वोमिटिंग। चलिए आगे देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सारे सिलेक्टेड क्वेश्चन है, एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं है जो आज तक पाँच बार से कम पूछा गया हो। तो रट लेना सबको, उतार लेना पेन कॉपी में। ठीक है, आगे देखते हैं डायरेक्ट सीरम बिलिरुबिन रेंज। जो सीरम बिलिरुबिन की रेंज होती है, ठीक है, डायरेक्ट की मैं बता रहा हूँ, इनडायरेक्ट भी होता है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों आप याद कर लेना। डायरेक्ट की अगर मैं बात करूँ तो ऑप्शन दे रखा है zero point one two zero point four, second है zero point two zero point eight, third option है zero point three two one point six and last zero point four two zero point eight. What is the right answer? Comment करिए। वैल्यू का कमेंट आपने कर दिया तो और बच्चे भी आएँगे देखने के लिए, उनको भी याद हो जाएगा। तो कमेंट करने से आपके माइंड में सेट हो जाएगा। करिए कमेंट। ओके, आ जाइए वापस, देख लीजिए आपका सही है गलत। राइट आपका सही है zero point one two zero point four M G per D L. ठीक है, इधर right option is A option. चलिए आगे देखते हैं, कॉजेज गैस्ट्राइटिस। सबसे पहले गैस्ट्राइटिस क्या होता है? स्टोमक, ओके, स्टोमक का इन्फ्लामेशन हो जाता है तो उसको हम गैस्ट्राइटिस बोलते हैं, क्योंकि स्टोमक को गैस्ट्रिक से भी हम प्रोनाउंसिएशन लेते हैं, गैस्ट्रिक भी दूसरा लैटिन नाम होता है, ठीक है। तो गैस्ट्राइटिस होने के किस क्या क्या कोज हो सकते हैं तो वो देख लेते हैं। एच पाइलोरी इन्फेक्शन, मैंने आपको बताया था कि पेप्टिक अल्सर का मोस्ट कॉमन कोज क्या होता है, H pylori bacteria. Okay, Helicobacter bacteria is most common cause of peptic ulcer. तो पेप्टिक अल्सर से भी हो सकता है gastritis. Okay, N S E I D S, non यानी कि इन्फ्लामेशन की ये डिजीज सॉरी ड्रग्स होती है, इनसे भी बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं अल्कोहल एंड स्मोकिंग। अल्कोहल तो होती ही अल्कोहल है, उसमें टोटल एसिड होता है, तो वहाँ की रप्चर मेम्ब्रेन, जो मेम्ब्रेन होती है उनको रप्चर कर सकता है, तो ये भी हो सकता है। तो मुझे तो कहीं ना कहीं लग रहा है ऑल ऑफ the above. आपका आंसर क्या करने वाला है कमेंट करिए। चलिए देख लेते हैं, बिल्कुल सारे option is the right answer. Okay, O R S used in, O R S को यूज़ करते हैं क्या, कौन कौन सी कंडीशन में तो करते हैं, देख लीजिए gastritis, constipation, diarrhoea, ulcer. Ulcer में तो कर ही नहीं सकते, ऑलरेडी अल्सर है तो इरिटेशन होगी। गैस्ट्राइटिस का दूसरा नाम अल्सर मान सकते हैं। कॉन्स्टिपेशन में भी नहीं कर सकते क्योंकि ये कोई कॉज नहीं है उस कॉन्स्टिपेशन को रिलीज़ करने का, तो हम कर सकते हैं डायरिया के अंदर, क्योंकि मैंने आपको डायरिया का ऊपर क्वेश्चन आया था, मैंने बताया था आपको डायरिया किस वजह से होता है, डिहाइड्रेशन के कारण। और डिहाइड्रेशन में क्या होता है, वाटर लॉस होता है, बॉडी का फ्लूइड लॉस होता है, ठीक है। तो हम उसको रिफिल करने के लिए ओ आर एस दे सकते हैं। कहीं ना कहीं इंटरकनेक्टेड आपको पता लग गया कि डायरिया में ओ आर एस हम दे सकते हैं। आगे देखते हैं clinical symptoms of viral hepatitis. अब देखिए इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आया है कि अगर वायरल हिपेटाइटिस हो गया तो उसके क्या क्लिनिकल सिम्टम्स आपको पेशेंट में देखने को मिलेंगे, वो क्या-क्या देखने को मिलेंगे मैं आपको बता देता हूँ। Fever, chills, headache, body pain, jaundice या फिर ऑल ऑफ अबव। तो कमेंट करिए, ये आपको याद हो जाएंगे। तो ये मैं आपको बता देता हूँ, कमेंट मत करिए, ये याद ही रख लीजिए क्योंकि ये सारा सिम्टम्स हेपेटाइटिस का ही है। Fever, chills, headache, body pain, jaundice, ये सारा ही हेपेटाइटिस का है। तो आपको याद रखनी है सारी चीज़। इनमें से अगर कोई भी एक पूछ लिया जाता है तो आपको याद रखना है। कहीं ना कहीं तीन ऑप्शन कहीं और होंगे, एक ऑप्शन ये होगा तो फिर आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो सारे याद रख लीजिए, फिर fever, chills, headache, body pain, jaundice, ये सारे सिम्टम्स होते हैं किसके, हेपेटाइटिस के। आगे देखते हैं, यह आंसर आपको दिख गया, कोई बात नहीं। आगे देखते हैं मीनिंग ऑफ हिमेटोचीजिया। हिमेटोचीजिया, हिमेटेमेसिस, ये सारा हमने पढ़ा है, मैंने आपको बोल दिया जहाँ से भी ब्लीडिंग होती है याद कर लीजिए वो टर्मिनोलॉजी, क्योंकि वह हमेशा पूछी जाती है। अब देख लेते हैं हेमाटोचीजिया हम किसको बोलते हैं। Bleeding in mouth, bleeding rectum, bleeding in gums, bleeding in lungs. तो इसका आंसर तो आपको दिख ही गया होगा, तो याद भी हो गया होगा, कमेंट भी कर दीजिए। हेमेटोचीजिया का मीन्स होता है कि अगर रेक्टम से ब्लीडिंग हो रही है तो हम उसको क्या टर्मिनोलॉजी देते हैं, hematochezia is the very important question, ठीक है। और इसका राइट आंसर जो होने वाला है bleeding per rectum, B option is the right option. Comment करते रहिए, याद होते रहेंगे आपको। Symptoms of dyspepsia, okay, dyspepsia के सिम्टम्स पूछे हैं तो क्या क्या सिम्टम्स हो सकते हैं डिस्पेप्सिया के, तो epigastric burning pain, loss of appetite, burping. Burping मैं आपको बता देता हूँ, जब हम ज़्यादा खा लेते हैं अंदर अल्सर हो जाते हैं, कुछ बैक्टीरिया इन्फेक्शन की वजह से थोड़ा सा मेम्ब्रेन रप्चर हो जाती है, तो एक डकार सी आती है अंदर से, फीलिंग्स, एंजाइटी फीलिंग्स सी होती है, और कुछ खट्टा खट्टा अंदर से लग रहा है कि बाहर कुछ आ रहा है, ठीक है, एक एयर टाइप की आती है इसोफेगस में से, तो उसको हम बर-, बर्पिंग बोलते हैं। वो ज़्यादा इसका कुछ एक्सप्लेनेशन है नहीं। Loss of appetite, epigastric burning pain, तो ये याद रख लीजिए डिस्पेप्सिया के तीनों ही ऑप्शन सही होने वाली है। इसके राइट ऑप्शन होने वाला है ऑल ऑफ the above, तीनों याद रखना है। Symptoms of dyspepsia, burping, loss of appetite and epigastric burning pain. आगे देखते हैं एप्थस अल्सर। अल्सर के भी कुछ टाइप्स होते हैं, उनमें एक टाइप होता है एप्थस, ठीक है। इस टाइप्स में क्या होता है वो देख लेते हैं।
गुड ओरल हाइजीन, ठीक है, इसमें क्या क्या हम कर सकते हैं, ठीक है, तो वो क्या क्या कर सकते हैं हम देख लेते हैं। गुड ओरल हाइजीन करनी है, plenty of green leafy vegetables लेनी है, ensure tooth brush has align and soft bristle लेने हैं। तो ये सारे ऑप्शन मुझे तो ठीक लग रहे हैं, आपको ठीक नहीं लग रहे तो देख लीजिए क्या हो रहा है। गुड हाइजीन में लेनी चाहिए, प्लेंटी ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स जिससे इरिटेशन नहीं हो गैस्ट्रिक में, ठीक है, टूथ ब्रश भी इजीली करना चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें is the right option the all of above. आगे देख लेते हैं मैनेजमेंट ऑफ बेसिलरी डिसेंट्री। तीसरा डिसेंट्री आ चुका है फ्रेंड्स, तीसरा थर्ड डिसेंट्री आ चुका है, क्योंकि डिसेंट्री से हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फ्रेंड्स मेरे यूट्यूब चैनल का अब तक ये सबसे बड़ा वीडियो है, क्योंकि अकॉर्डिंग टू स्टूडेंट्स मैं वीडियो बनाता हूँ, तो ये I hope आपको बहुत पसंद आएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, एंड चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए अभी तक आपने नहीं किया तो। चलिए मैनेजमेंट ऑफ बेसिलरी डिसेंट्री, तो थर्ड डिसेंट्री आ गया। ये कौन सा है बेसिलरी, इसका ट्रीटमेंट क्या है? Prevent and treat dehydration, O R S, ciprofloxacin. Sorry ये बेसिलरी आ चुका है, इसका हम ट्रीटमेंट देख रहे हैं। Okay sorry, ciprofloxacin five hundred M G twelve hours five days, ठीक है। तो ये सारा ट्रीटमेंट इसका राइट होने वाला है। सारा ट्रीटमेंट ऑल ऑफ अबाव का क्वेश्चन इसलिए लेके आया क्योंकि तीनों ऑप्शन आपको याद हो जाए, इनमें कम से कई एक ऑप्शन आ जाएगा तो वो आप सही करके आओगे, ठीक है। तो बेसिलरी डिसेंट्री के क्या क्या ट्रीटमेंट हो सकते हैं? Prevent and treat dehydration, O R S देते हैं, सिप्रोफ्लोक्सासिन देते हैं फाइव हंड्रेड एम जी, वो कैसे कैसे देते हैं? बारह घंटे से देते हैं, ठीक है, यानी कि दिन में एक हम दे सकते हैं उसको, ठीक है, दिन में एक, फिर नाइट में एक बार छः से छः दे सकते हैं, तो पाँच दिन तक देना है। आगे देखते हैं पेन इज. अब पेन क्या होता है? दो डाटा होते हैं, एक तो subjective and objective. O for observe, doctor observe कर रहा है तो हम उसको ऑब्जेक्टिव बोलते हैं। सब्जेक्टिव जो डायरेक्टली पेशेंट आके ही बता रहा है is the subjective data. Okay, तो आपको ये तो समझ में आ गया पेन क्या होता है। अब मैं ऑप्शन देख लेता हूँ, unpleasant experience subject in nature, ठीक है, subjective nature and be and maladaptive behaviour, ये कोई ऑप्शन ही नहीं होता, बिल्कुल डिसअप्रूव करते हैं इसको ऑप्शन को। तो अगर दो ऑप्शन देखूँ तो दोनों ही मुझे तो राइट लग रहे हैं, क्योंकि अनप्लीजेंट एक्सपीरियंस है ये और सब्जेक्टिव तो है ही, इसके अंदर ऑप्शन आने वाला है बी एंड डी। कमेंट करिए।
कमेंट करना बंद कर दिया आपने, कमेंट करिए, कमेंट करिए। The IV fluid of choice in patient with severe dehydration. अब आईवी फ्लूइड का कौन सी चॉइस में हम लेते हैं, N S, R L, D N S, क्या लेंगे अगर उसको है सीवियर डिहाइड्रेशन। याद रखना फ्रेंड्स, कहीं भी डिहाइड्रेशन का क्वेश्चन आता है तो हम उसमें देते हैं आर एल, ठीक है। आर एल आपको टिक करके आना, चाहे वो मॉडरेट हो चाहे वो सीवियर हो, वो डिहाइड्रेशन का कुछ भी क्वेश्चन आएगा तो हम उसमें आर एल ही देंगे, क्योंकि डिहाइड्रेशन मैंने आपको बताया था डायरिया से होता है, और डायरिया के कारण क्या होता है, मिनरल्स की कमी हो जाती है, बॉडी फ्लूइड की कमी हो जाती है, ठीक है। तो यह सारी चीज़ किस में प्रेजेंट होती है, आर एल में, रिंगर लैक्टेट, ठीक है। तो आंसर आपने कमेंट किया होगा वो। आगे देखते हैं, What do we call the substance that can stop vomiting? Vomiting stop करने के लिए हम क्या देते हैं पेशेंट को? तो सीधा सीधा आंसर होता है, सबको पता है, फिर भी आपको याद रखना, कमेंट करो पहले, फिर मैं राइट आंसर आपको बताने वाला हूँ। तो इसके अंदर जो राइट आंसर होने वाला है क्या होने वाला है, एंटीमेटिक्स। बिहार सी एच ओ के अंदर क्वेश्चन आया था एमेटिक्स का, तो ये एंटीएमेटिक्स आ गया। आगे देखते हैं, which of the following drug can be use an antiemetic. अब ये आ गया, following drug can be used and anti emetic की कौन से ड्रग यूज में लेते हैं, तो वो भी देख लो, ओंडास्टेरोन, फिनोबार्बिटल, सैटलोल, कैप्लूडोग्रेल। तो आपको याद होगा अगर आपने कभी हॉस्पिटल में काम किया हो तो आपने ओंडास्टेरोन तो कभी बच्चों को दी होगी, चाहे ओल्ड एडल्ट को दी होगी, चाहे ओल्ड एज को दी होगी, ओंडास्टेरोन तो ज़रूर दी होगी आपने टेबलेट, तो as a anti emetic drug. आगे देखते हैं friends, clinical features of cholera. Clinical features of cholera क्या होता है, तो इसके अंदर जो राइट आंसर होने वाला है ऑल ऑफ द अबव, ठीक है। Acute water diarrhoea, no blood in stool, no mucus stool. थोड़ा सा फास्ट करते हैं फ्रेंड्स, सारे सेलेक्टिव क्वेश्चन है, क्वेश्चन सारे बताने जरूरी है, चाहे वीडियो कितना भी लंबा बन जाए, ठीक है। आगे देखते हैं, example of N S A I D, note कर लीजिए सारे क्वेश्चन आप। एग्जाम्पल कौन कौन से एन एस ए डी के, तो A and B, aspirin and ibuprofen is the right answer. Note कर लीजिए सारे क्वेश्चन, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
आपको याद होना बहुत जरूरी है। Bilirubin is a product of, bilirubin किस चीज़ का प्रोडक्ट होता है? आरबीसी की ब्रेकडाउन से बिलिरुबिन बनता है। तो इसके अंदर आंसर जो होने वाला है option B is the right answer. आगे देखते हैं risk for heart disease, heart disease होने के क्या-क्या रिस्क फैक्टर हो सकते हैं, ठीक है। ऑल ऑफ अबव आंसर आने वाला है। High blood pressure, smoking, lack of exercise, तो ये सारे कोज होते हैं हार्ट डिजीज़ के। फ्रेंड्स, थोड़ा एक्सप्लेनेशन हम कम करेंगे, आप नोटबुक में नोट कर लीजिए सारे क्वेश्चन, ठीक है, बहुत ज़्यादा आपके लिए बेनिफिशियल होने वाले हैं। Rhythmic contraction of heart, rhythmic contraction क्या होता है? जब ऐसे नोड पंप करता है, ब्लड को फ्लो करता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन। तो सिस्टोलिक बीपी हम उससे मेजर करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, ओपनिंग ऑफ राइट एट्रियम। अब देख लीजिए तो राइट एट्रियम होता है, लेफ्ट एट्रियम होता है, right atrium and right ventricle के बीच में जो होता है वो ट्राइकस्पिड होता है, एंड लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में होता है बाइकस्पिड होता है, ये याद रख लेना। आगे देखते हैं approx weight of the heart, heart का वेट अप्रोक्सली कितना होता है? वो 300 ग्राम होता है, ठीक है। What is resting adult heart beat, what is the resting adult heart beat, rest के टाइम उसकी जो हार्ट बीट होती है कितनी होती है? 60 से 80 होती है, ठीक है, याद रख लेना सारे question. Which is symptoms of coronary artery disease, यानी कि सिम्टम्स क्या क्या हो सकते हैं कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ के, तो हो सकते हैं पेन और डिस्कम्फर्ट इन द चेस्ट। किसी को भी हार्ट अटैक आता है तो सबसे पहले क्या होता है? यही होता है, पेन और discomfort in the chest. Which test is use to diagnosis of C A D, coronary artery disease? क्या कर सकते हैं? ट्रेड स्ट्रेस टेस्ट भी करते हैं, हिस्ट्री भी लेते हैं कि प्रेस में कोई डिजीज़ हुई थी क्या, या फिर कोई ड्रग चल रही है, ईसीजी, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम ये भी करते हैं। तो is the all of the above. In the heart a clogged artery causes a heart attack, in the brain is causes stroke is the right answer. Sudden cardiac arrest means that the heart, sudden cardiac arrest, heart का एकदम से ब्लॉक हो जाना, सडनली ब्लॉक हो जाना, क्या किस चीज़ के लिए कोज करता है? स्टॉप ब्रीथिंग। जब हम स्टॉप ब्रीथिंग को बंद कर लेंगे तो सडनली बंद हो जाएगा हार्ट पंप करना। ये आपको मैं इंटरेस्टिंग क्वेश्चन यहाँ से दिखाता हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Which is the most desirable BP? One twenty two eighty.
The risk of developing high BP can be reduced by, कैसे हम बीपी को रिड्यूस कर सकते हैं? रिड्यूस साल्ट इनटेक बिल्कुल कर सकते हैं, ईटिंग ए बैलेंस डाइट बिल्कुल श्योर कर सकते हैं, टेकिंग रेगुलर एक्सरसाइज। तो all of the above is the right answer. What can be the sign and symptoms of high BP? What is the sign and symptoms of high BP? क्या क्या कारण हो सकते हैं, साइन हो सकते हैं हाई बीपी के? तो headache and heaviness of head, head के अंदर वो हैवीनेस हो जाएगा, हेडेक होने लग जाएगा हाई बीपी होगी तो। आगे देखते हैं ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी, यानी कि, अ, कब्रिस्तान, आरबीसी का कब्रिस्तान हम किसको बोलते हैं? तो स्प्लीन को बोलते हैं। Which age leukocytes release heparin and histamines in blood, क्या बोला है? ल्यूकोसाइट रिलीज करती है heparin histamine in the blood. तो कौन सी ल्यूकोसाइट करती है? तो बेसोफिल्स करती है। विटामिन एसेंशियल फॉर क्लोटिंग, कौन सा विटामिन क्लोटिंग में हेल्प करता है? तो vitamin K. What is a plastic, aplastic anaemia, ठीक है, तो किसकी कमी से होता है? तो होता है insufficient production of blood cell in bone marrow, ठीक है, यानी कि बी ऑप्शन इसमें है deficiency vitamin B twelve and B nine. Common symptoms of megaloblastic anaemia is, common symptoms क्या होता है मेगालोब्लास्टिक एनीमिया का? तो होता है glossitis. Last question, full form of CBC is complete blood count. Okay friends, तो वीडियो बहुत अच्छी थी, बाय।